Hello दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद। और दोस्तों science 2 के हम लोग आज 7th chapter को पढ़ने जा रहे हैं, that is Introduction to microbiology. हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में एनिमल क्लासिफिकेशन को पढ़ा, तो this time we are going to study about the 7th chapter of the science 2, Introduction to microbiology. So before starting this chapter I want to know that what is microbiology. So guys, microbiology means study of microorganisms, study of microorganisms. Microorganisms की स्टडी को हम लोग बोलते हैं microbiology. बट अभी माइक्रो ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या होता है? माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब बहुत छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म जो कि हमारी नेक्ड आई से नहीं दिख सके हैं। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म को हम लोग खुली आंखों से नहीं देख सकते हैं। और माइक्रो ऑर्गेनिज्म दो टाइप के होते हैं दोस्तों, शॉर्टकट में मैं लिख रहा हूँ because जग-, जगह नहीं है। एक होते हैं यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, एक होते हैं हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म। चाहिए तो आप लोग टेक्स्ट बुक बगल में रखें, उसमें डायग्राम बनाते चलें। हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का दूसरा नाम है पैथोजेनिक। आप लोग हार्मफुल के नीचे ही लिखें। हार्मफुल का माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का दूसरा नाम है पैथोजेंस। पैथोजेंस का मतलब the organisms that can cause disease, उन्हें हम लोग बोलते हैं पैथोजेनिक। तो अप्लाइड microbiology होता क्या है? अप्लाइड microbiology मतलब कि वो बायोलॉजी जिसमें हम लोग स्टडी करते हैं एंजाइम्स की, और वो एंजाइम से रिलेटेड हों, सम प्रोकैरियोटिक से, यूकैरियोटिक से, माइक्रोब से, प्रोटीन से, जेनेटिक्स से, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी मतलब स्टडी ऑफ मॉलिक्यूल्स। इन सभी की जब हम लोग स्टडी करते हैं तो उसे हम लोग बोलते हैं अप्लाइड microbiology. अप्लाइड मतलब उसका एप्लीकेशन हो सके सोसाइटी के वेलफेयर के लिए। तो इसके लिए हम लोग सोसाइटी के लिए अलग-अलग प्रोडक्ट्स और फूड, मेडिसिन ये सब प्रोड्यूस करने में जो स्टडी हम लोग करते हैं, जो साइंस को इससे रिलेट करते हैं, जो बायोलॉजी को इससे रिलेट करते हैं, उसे हम लोग बोलते हैं अप्लाइड microbiology. अब इंडस्ट्रियल microbiology मतलब वो साइंस जो कमर्शियल यूज़ से रिलेटेड है microbes के। माइक्रोब का हम लोग कमर्शियल यूज़ भी कर सकते हैं इकोनॉमिक, सोशल और एनवायरनमेंट में, जिससे हम लोग डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स बना सके और डिफरेंट प्रोसेसेस हम लोग कंप्लीट कर सके कमर्शियल लेवल पे, तो उसे हम लोग बोलते हैं इंडस्ट्रियल microbiology. इंडस्ट्रियल microbiology के दो मेन फीचर्स हैं। एक various products with the help of fermentation process. Fermentation हम लोग जानते हैं दोस्तों, किसी भी चीज़ को दूसरे अल्कोहल या फिर एसिड्स में कन्वर्ट करना, ऑर्गेनिक या फिर अल्कोहल, ऑर्गेनिक एसिड या फिर अल्कोहल में कन्वर्ट करना, उसे हम लोग बोलते हैं फर्मेंटेशन। तो वो प्रोडक्ट जो फर्मेंटेशन प्रोसेस से बने, जैसे bread, cheese, wine, raw material for chemical enzymes, nutrition, nutrients, medicine etcetera. तो इस ये एक इसका मेन फीचर है। और दूसरा इसका मेन फीचर ये है, microbes का यूज़ करके ये गार्बेज को मैनेज करता है और पॉल्यूशन पे कंट्रोल करता है। तो पहला मेन फीचर हम लोग पढ़ने जा रहे हैं प्रोडक्ट्स के बारे में। पहले का मेन फीचर प्रोडक्ट्स, दूसरे का गार्बेज मैनेजमेंट या फिर पॉल्यूशन कंट्रोल। तो प्रोडक्ट्स के बारे में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे dairy products के बारे में।
और आज आज के ज़माने में जो भी हम लोग dairy products खा रहे हैं वो सब बनते कैसे हैं वही हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है दोस्तों, अगर आप लोग ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको मज़ा आएगा। तो सबसे पहले हम लोग इसमें पढ़ेंगे कर्ड प्रोडक्शन, मतलब कि दही किससे कैसे बनती है वो मैं आपको बताऊंगा। तो मैं रीड करके नहीं बता रहा हूँ आपको, मुझे पूरा प्रोसेस मालूम है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मिल्क लेते हैं हम लोग और फिर मिल्क को पास्चराइज्ड करते हैं। पास्चराइज्ड करना मतलब उसको गर्म करना। गर्म किस लिए करते हैं? ताकि उसमें जो अनवांटेड बैक्टीरिया है वो मर जाएं। और फिर उसके बाद मिल्क में हम लोग थोड़ा सा डालते हैं पीस ऑफ कर्ड। मिल्क में हम लोग ऐड करते हैं piece of curd. Piece of curd को हम लोग बोलते हैं इनोक्यूलेंट। और फिर जो हम लोग मिल्क जानते हैं, मिल्क में दो चीज़ें होती हैं, एक होता है शुगर, एक होता है शुगर और एक होता है प्रोटीन। शुगर कौन सा शुगर होता है? शुगर होता है हम लोगों का लैक्टोज शुगर, और जो प्रोटीन होता है वो होता है केसीन। तो केसीन हम लोग शायद जानते होंगे। उसके बाद जो लैक्टोज शुगर रहता है वो फर्मेंटेशन हो जाता है उसका, और फर्मेंटेशन होने के बाद वो कन्वर्ट हो जाता है लैक्टिक एसिड में। और इसका फर्मेंटेशन इसलिए होता है क्योंकि वहाँ पे, अ, लैक्टोबैसिलाई को डाला जाता है, जिसके कारण उसका फर्मेंटेशन हो जाता है। तो उसके बाद इसका फॉर्म हो जाएगा लैक्टिक एसिड। और यहाँ पे जो केसीन है वो कोआगुलेट कर देगा। कोआगुलेट मतलब हाफ जमा देगा और उसके बाद कर्ड बन जाएगा। कर्ड बनने के बाद कर्ड किस फॉर्म में होगा? Semi solid. तो फिर से सुने, सबसे पहले मिल्क लेंगे, मिल्क को पास्चराइज करेंगे, गर्म करेंगे ताकि अनवांटेड बैक्टीरिया को हम लोग किल कर सकें। उसके बाद मिल्क में दो चीज़ें रहती हैं, अ, एक रहता है शुगर, एक रहता है प्रोटीन। मिल्क में हम लोगों ने कर्ड ऐड किया, प्लस हम लोगों ने लैक्टोबैसिलाई उसमें ऑलरेडी था, तो लैक्टोबैसिलाई के कारण उसमें फर्मेंटेशन हुआ। फर्मेंटेशन के कारण जो शुगर था वो लैक्टोज शुगर से वो लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट हो गया, और जो उसमें प्रोटीन था केसीन, वो लैक्टिक एसिड को थोड़ा सा कोआगुलेट कर गया, मतलब थोड़ा सा जमा गया, जिसके कारण लैक्टिक एसिड प्लस प्रोटीन, उसके बाद वो दोनों जम गए और सेमी सॉलिड सॉलिड फॉर्म में बन गए। और लैक्टिक एसिड के कारण जो कर्ड होता है, दही होती है, वो खट्टी होती है, एसिडिक होती है। Now yogurt products, मतलब योगर्ट किस तरीके से बनता है वो हम लोग देखते हैं। तो योगर्ट बनने का भी प्रो, प्रोसेस थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें सबसे पहले हम लोग मिल्क लेते हैं और फिर मिल्क में हम लोग मिल्क पाउडर डालते हैं। मिल्क लिया और फिर मिल्क पाउडर डाला। आखिर मिल्क पाउडर डालने की ज़रूरत क्या है? क्योंकि हम लोगों को इसमें फर्मेंटेशन कराना है। तो मिल्क पाउडर क्यों ऐड किया गया? क्योंकि हम लोगों को फर्मेंटेशन कराना है। फिर उसके बाद हम लोगों को इसको पास्चराइज़ किया गया। मिल्क पाउडर डालने के बाद पास्चराइज़ किया गया, गर्म किया गया। और फिर पास्चराइज़ करने के बाद एक सर्टेन टेम्परेचर पे, एक कूल टेम्परेचर पे, अ, हम लोगों ने उसमें ऐड किया स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफाइलस और, अ, लैक्टोबैसिलस डलबर्का। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं।
सबसे पहले मैंने मिल्क लिया, मिल्क पाउडर डाला, उसके बाद उसको गर्म किया, पास्चराइज किया और कूल करने के बाद मैंने उसमें ऐड किया स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफाइलस और लैक्टोबैसिलस डलबर्काई। अब जो स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफाइलस होता है इसके कारण उसमें प्रोड्यूस होता है लैक्टिक एसिड। लैक्टिक एसिड इसको डेंस स्ट्रक्चर देता है, मतलब उसको थोड़ा सा गाढ़ा कर देता है। और लैक्टोबैसिलस डलबर्काई के कारण उसमें एसिटल्डिहाइड ऐड हो जाता है, जिसके कारण उसमें थोड़ा सा टेस्ट आता है। तो लैक्टिक एसिड के कारण वो डेंस हो जाता है और इसके कारण उसमें थोड़ा सा टेस्ट आ जाता है। ये one is to one proportion में डाले जाते हैं, मतलब अगर लैक्टिक एसिड तीस ग्राम है तो एसिटल्डिहाइड भी तीस ग्राम रहेगा, सपोज कर सकते हैं। तो लैक्टिक एसिड जो रहता है वो फॉर्म होता है स्ट्रेप्टोकॉकस की वजह से, जिसके कारण डेंस कंसिस्टेंसी देता है। और जो एसिटल्डिहाइड होता है वो फॉर्म होता है लैक्टोबैसिलाई के कारण, जो कि टेस्ट प्रोवाइड करता है। आज के ज़माने में पहले यहाँ पे योगर्ट बन जाता था, लेकिन आज के ज़माने में उसमें फ्रूट जूस भी डाला जाता है ताकि उसमें थोड़ा फ्लेवर आ जाए और वो थोड़ा और अच्छा लगे। स्ट्रॉबेरी योगर्ट हो गया, बनाना योगर्ट हो गया, एक्सेट्रा। तो इस तरीके से हम लोग योगर्ट बनाते हैं। और योगर्ट को अगर हम लोग टाइम टाइम पे पास्चराइज करें तो उसमें अनवांटेड बैक्टीरिया नहीं आएंगे और उसकी प्रॉपर्टीज सेफ रहेंगी। तो एक बार और मैं आपको प्रोसेस बताता हूँ। सबसे पहले मिल्क लेंगे, फिर मिल्क पाउडर डालेंगे। मिल्क पाउडर को इसलिए डालेंगे ताकि फर्मेंटेशन हो। मिल्क पाउडर ऐड करने के बाद हम लोग पास्चराइजेशन करेंगे और फिर कूल टेम्परेचर पे हम लोग दो चीज़ें ऐड करेंगे, स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफाइलस और लैक्टोबैसिलस डलबर्काई। स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफाइलस देगा उसको लैक्टिक एसिड, लैक्टिक एसिड उसको डेंस बनाएगा, लैक्टोबैसिलस प्रोवाइड करेगा एसिटल्डिहाइड, एसिटल्डिहाइड उसको टेस्ट देगा। और फिर लास्ट में हम लोग उसमें थोड़े बहुत फ्रूट जूस ऐड कर सकते हैं जिससे वो थोड़ा सा अच्छा बन जाए, फ्लेवर आ जाए उसमें। अब बात करते हैं हम लोग बटर की। बटर में आपको ज़्यादा नहीं दिया गया, बस इतना दिया गया है कि आज के टाइम पे दो टाइप के बटर्स हैं जो प्रोड्यूस किए जाते हैं, एक स्वीट क्रीम बटर और एक कल्चर्ड बटर। ये दोनों आज बहुत ही लार्ज स्केल पे प्रोड्यूस किए जाते हैं और microbes इनका, microbes का इस्तेमाल होता है इनके प्रोडक्शन में। तो बटर के बारे में ज़्यादा नहीं दिया था, बस दो लाइन थी। बटर को आप लोग ज़्यादा ध्यान न दें, अ, उन दोनों को आप लोग ज़्यादा ध्यान दें। और अब तीसरा, अब आता है चीज़ प्रोडक्शन। तो चीज़ प्रोडक्शन इसमें कैसे बनता है चलिए पढ़ते हैं। चीज़ जो रहता है उसमें सबसे पहले हम लोग मिल्क लेते हैं। मिल्क के बाद उसमें हम लोग डालते हैं लैक्टोबैसिलस लैक्टिस, लैक्टोबैसिलस क्रेमोरिस और स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफाइलस। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफाइलस, लैक्टोबैसिलस क्रेमोरिस और लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। इन तीनों चीज़ों को हम लोग ऐड करते हैं मिल्क के साथ। मिल्क के साथ इनको ऐड करने के बाद क्या फ़ायदा होता है, मिल्क के साथ अगर हम लोग इसको ऐड करें तो वो थोड़ा सा सोरनेस देगा। सोरनेस मतलब थोड़ा सा खट्टापन देगा और खट्टापन आने के कारण वो थोड़े से अच्छे होने लगेंगे। तो मिल्क को इसके बाद उसमें से जो वे रहता है, वे मतलब जो वाटर रहता है योगर्ट में, उसको हम लोग हटा देते हैं ताकि वो डेंस हो जाए, गाढ़ा हो जाए। और फिर उसके बाद एक एंजाइम होता है जिसको हम लोग रेनेट बोलते हैं। एलिमेंट्री कैनाल ऑफ कैटल से पहले यूज़ होता था, मतलब कि चीज़ बनाने में उसको यूज़ किया जाता था, रेनेट रहता था उसका नाम, तो उसको हम लोग कैटल के अंदर से निकाला करते थे, बट वो ट्रेडिशनल यूज़ था। आज के ज़माने में हम लोग एंजाइम जो यूज़ करते हैं वो प्रोटीज़ से निकाला जाता है। प्रोटीज़ एक टाइप का फंजाई है, तो उसको हम लोग क्यों निकालना बंद कर दिए, क्योंकि वो तब नॉन वेजिटेरियन हो जाता था, तो वेजिटेरियन लोग चीज़ को पसंद नहीं करते थे, तो इसीलिए आज हम लोग एंजाइम का यूज़ करते हैं, बट पहले उसे एलिमेंट्री कनाल ऑफ कैटल के एलिमेंट्री कनाल से निकाला जाता था। तो बट वेजिटेरियन चीज़ के लिए हम लोग फंजाई का यूज़ करते हैं। उसके बाद जो वे हटा दिया गया है, उसके बाद जो चीज़ का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो जाता है। कटिंग करते हैं, फिर उसको थोड़ा सा सॉलिड योगर्ट पीसेज में कन्वर्ट करते हैं, वॉश करते हैं, रबिंग करते हैं, सॉल्ट मिक्स करते हैं, इसेंशियल माइक्रोब मिक्स करते हैं, फ्लेवर्स डालते हैं और फिर उसके बाद चीज़ प्रोड्यूस हो जाता है और प्रोड्यूस होने के बाद उसको कट कर दिया जाता है। तो फिर से आप लोग प्रोसेस सुने। सबसे पहले हम लोग इसमें मिल्क लेते हैं। मिल्क में हम लोग तीन माइक्रोब को ऐड करते हैं, लैक्टोबैसिलस क्रेमोरिस, स्ट्रेप्टोकॉकस थर्मोफाइलस और लैक्टोबैसिलस लैक्टिस। ये तीन ऐड करने के बाद उसमें सोरनेस आ जाती है, खट्टापन आ जाता है मिल्क में, और फिर उसके बाद उसमें जो वाटर रहता है उसको हटा दिया जाता है ताकि ये डेंस हो जाए, गाढ़ा हो जाए। और फिर उसके बाद पहले एंजाइम डाला करते थे जो कि ऑब्टेंड होता था एलिमेंट्री कैनाल ऑफ कैटल से, बट आज हम लोग प्रोटीज़ यूज़ करते हैं उसके लिए, जो होता है एक फंजाई, ताकि हम लोग वेजिटेरियन चीज़ प्रोड्यूस कर सके। उसके बाद वे सेपरेट होने के बाद प्रोडक्शन स्टार्ट हो जाता है। लास्ट में थोड़े प्रोसेस होते हैं, वॉशिंग, रबिंग, सॉल्टिंग, मिक्सिंग, और फिर चीज़ प्रोड्यूस हो जाता है और फिर उसको पीसेस में कट करके स्टोर कर दिया जाता है। तो ये था हम लोगों का चीज़ प्रोडक्शन। अब आगे बढ़ते हैं। अब do you know यहाँ पे करके बोला गया है, तो during industrial production of milk products strict cleanliness and sterilization is essential as a bacteria can be attacked by viruses. तो क्योंकि उसमें इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन मिल्क पर प्रो, प्रोडक्ट्स को जब हम लोग प्रोड्यूस करते हैं तो उसमें बैक्टीरिया का कभी भी अटैक हो सकता है वायरस द्वारा, तो उसको हम लोग को सेफ करना, सेफ रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो आजकल हम लोग उसको म्यूटेंट वेराइटीज़ ऑफ बैक्टीरिया को यूज़ करते हैं ताकि उसको हम लोग सेफ रखें, तो ताकि हम लोग उसे फ्रेश रख सकें, तो इसीलिए हम लोग इन सभी का यूज़ करते हैं। अब probiotics के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। तो probiotics होता क्या है दोस्तों? probiotics मतलब कि आपके बॉडी में इम्यून सिस्टम को तगड़ा बनाने वाला और आपकी जो भी पैथोजेंस है, जो हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, उनकी पॉपुलेशन को कम करेगा और आपके जो गुड ऑर्गेनिज्म है, यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है आपकी बॉडी में, उनकी पॉपुलेशन को इंक्रीज़ करेगा, उसे हम लोग बोलते हैं probiotics. तो probiotics हम लोगों को कहाँ मिलेंगे? probiotics मतलब आपके dairy products जैसे yogurt, kefir, pickle of cabbage, dark chocolate, miso soup, pickle, soil, corn syrup, artificial sweeteners, micro algae, ये सब आपके probiotics हैं। तो ये सब Dairy products को अगर आप लोग खाएँगे तो आपकी बॉडी में जो probiotics रहेंगे वो ग्रो करेंगे यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को, और जो हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उन्हें इनएक्टिव कर इनएक्टिव कर देंगे, मतलब उनको डिस्ट्रॉय कर देंगे। और जो भी इनएक्टिव microbes हैं, जो यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म है बट इनएक्टिव है आपकी बॉडी में, उन्हें एक्टिव एक्टिव करेंगे। तो हमारी इंटेस्टाइन में एक हार्मफुल माइक्रोब होता है जिसको हम लोग बोलते हैं क्लस्ट्रीडियम। तो ये क्लॉस्ट्रीडियम क्या करता है, हमें हार्म करता है। इसके कारण हमारा डाइजेशन ख़राब हो सकता है, हमें डायरिया जैसी बीमारी हो सकती है। तो इनसे बचने के लिए हम लोग probiotics का यूज़ करते हैं। जब भी किसी को डायरिया या फिर लूज मोशन ज़्यादा होता है तो उन्हें probiotics दिया जाता है ताकि वो जल्दी इससे रिकवर कर सके और दोबारा बीमार ना हो, क्योंकि वो इंटेस्टाइन में जाके फिर जो प्रो क्लस्ट्रीडियम है उसकी पॉपुलेशन को कम करेगा और यूज़फुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म की पॉपुलेशन को बढ़ाएगा। चलिए बात करते हैं ब्रेड की। ब्रेड कैसे प्रोड्यूस होता है? तो ब्रेड कैसे प्रोड्यूस होता है, इसमें सबसे पहले आ, हम लोग लेकर आते हैं बेकर्स ईस्ट। ईस्ट हम लोग लेकर आते हैं खमीर, और फिर उसमें डालते हैं सैक्रोमाइसिस सर्विसे, ये एक टाइप का ईस्ट होता है। और डॉ बनाते हैं हम लोग। डॉ मतलब उसका सबका mixture, mixture of water, salt and other necessary materials with flour को हम लोग बोलते हैं डॉ। तो फिर उसके बाद हम लोग फर्मेंटेशन करते हैं कार्बोहाइड्रेट का ईस्ट से, जो सैक्रोमाइसिस सर्विसे है उसके कारण फर्मेंटेशन हो हो जाता है कार्बोहाइड्रेट्स का। तो उसके कारण जो शुगर होता है वो कन्वर्ट हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड और इथेनॉल में। और कन्वर्ट होने के बाद जो डॉ होता है, मतलब कि जो हम लोगों ने बनाया है मिक्सचर, वो राइजेस अप मतलब ऊपर उठ जाता है, जिसके कारण सी ओ टू के कारण, और ब्रेड स्पॉन्जी बन सक बन जाता है स्पंज की तरह। और जो कॉम्प्रेस यीस्ट होता है वो आजकल कमर्शियल बेकरी बेकरी इंडस्ट्री में यूज़ होता है और वो ड्राई ग्रैनुलर फॉर्म के लिए अवेलेबल है यूज़ करने के लिए। ईस्ट जो रहता है उसको कमर्शियल यूज़ कंटेंट्स के लिए आ, मतलब जो कमर्शियल ईस्ट होता है वो कंटेन करता है various contents like carbohydrate, fat, ये सब यूज़फुल कंटेंट्स को वो इंक्लूड करता है। अब वो इंग्रेडिएंट्स जो vinegar, soya sauce, monosodium glutamate जिसको हम लोग अजीनोमोटो बोलते हैं, वो चाइनीज़ फूड में प्रेजेंट रहते हैं और हमारे लिए हार्मफुल होते हैं। ये सब किससे बनते हैं? माइक्रोबियल फर्मेंटेशन से। अब बात करते हैं विनेगर प्रोडक्शन की। तो विनेगर प्रोडक्शन किस तरीके से होता है चलिए जान लेते हैं। तो विनेगर मतलब होता है दोस्तों सिरका, और जो विनेगर होता है वो फोर परसेंट एसिटिक एसिड होता है, मतलब इथेनॉइक एसिड होता है फोर परसेंट और नाइन्टी सिक्स परसेंट वाटर। तो विनेगर प्रोड्यूस कैसे होता है? तो सबसे पहले हम लोग कोई भी जूस लेकर आएँगे और फिर जूस में जूस में हम लोग डालेंगे सैक्रोमाइसिस सर्विसे। सैक्रोमाइसिस सर्विसे के बाद हम लोग उसमें बैक्टीरियल स्ट्रेन डालेंगे एसिटोबैक्टर और ग्लूकानोबैक्टर के ग्लूकानोबैक्टर के, और उसको इथेनॉल के साथ मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद एसिटिक एसिड और अदर बाय प्रोडक्ट्स फॉर्म होंगे। अब जो एसिटिक एसिड है उसको हटा दिया जाता है, क्योंकि अगर आप लोग एसिटिक एसिड एकदम कॉन्सेंट्रेटेड पी लो तो तेजाब की तरह काम कर जाएगा, आपको बहुत ही प्रॉब्लम हो सकती है उससे। तो एसिटिक एसिड को हटा दिया जाता है with the help of potassium ferrocyanide, but पूरी तरीके से वो नहीं हटता है, फोर परसेंट वो रह ही जाता है। उसके बाद वो पास्चराइज किया जाता है और फिर very small quantity of sulphur dioxide उसको ऐड किया जाता है ताकि वो विनेगर में कन्वर्ट हो पाए। तो इसी तरीके से हम लोगों का विनेगर बन जाता है। तो विनेगर में सबसे पहले हम लोगों ने कोई भी फ्रूट जूस लाया, उसमें डाला सैक्रोमाइसिस सर्विसे और फिर उसके बाद उसमें ऐड किया एसिटोबैक्टर और ग्लूकेनोबैक्टर इथेनॉल के साथ ताकि माइक्रोबियल डिग्रेडेशन हो। एसिटिक एसिड को हटाया गया by the process of rarefaction. Rarefaction मतलब उसको हटाने का प्रोसेस, और ये प्रोसेस हुआ पोटेशियम फेरोसाइनाइड की मदद से। फिर पास्चराइजेशन हुआ, फिर एसओ टू डाला और सल्फर डाइऑक्साइड डालने के बाद बन गया हम लोगों का विनेगर। अब बात करते हैं प्रोडक्शन ऑफ बेवरेजेस की। बेवरेजेस मतलब ड्रिंक्स जो रहते हैं वो किस तरीके से बनते हैं। तो सबसे पहले कॉफ़ी कैसे बनती है, तो उसमें कॉफ़ी अरेबिका फ्रूट होता है, उसको हम लोग लेकर आते हैं और फिर उसके बाद उसमें माइक्रोब डालते हैं लैक्टोबैसिलस ब्रेविस। ये डालने के बाद हम लोग उसमें से सीड को सेपरेट कर लेते हैं फ्रूट में से, जिसके कारण वो जो सीड रहते हैं वो कॉफ़ी में कन्वर्ट हो जाते हैं, कॉफ़ी बीन में, तो हम लोग फिर कॉफ़ी पीते हैं। उसके बाद थियोब्रोमा काकोवा, काकोवा हम लोग एक फ्रूट होता है काकाओ, थियोब्रोमा काकाओ, इसको हम लोग लेकर आते हैं, इसमें माइक्रोब डालते हैं कैंडिडा हैंसेन्यूला और पीचिया सैक्रोमाइसिस। उसके बाद उसमें से सीड को सेपरेट कर देते हैं फ्रूट में से और बन जाता है कोको, जिसको हम लोग चॉकलेट बनाने में यूज़ करते हैं। फिर थर्ड में हम लोग लेकर आते हैं ग्रेप्स। ग्रेप्स में हम लोग माइक्रोब डालते हैं सैक्रोमाइसिस सर्विसे, फिर फर्मेंटेशन हो जाता है और वाइन बन जाता है। फिर एप्पल वाइन मतलब एप्पल हम लोग लेकर आते हैं एप्पल जूस, और उसके बाद सैक्रोमाइसिस सर्विसेज से उसको फर्मेंटेशन कराते हैं और साइडर बन जाता है। तो इस तरीके से कुछ बेवरेजेस का प्रोडक्शन होता है। अब बात करते हैं माइक्रोबियल एंजाइम्स की। तो माइक्रोबियल एंजाइम्स का दूसरा नाम है बायोकैटलिस्ट। तो बायोकैटलिस्ट, कैटलिस्ट मतलब तो आपको मालूम ही होगा, अगर नहीं मालूम है तो आप मेरे वीडियोस देख सकते हैं, साइंस वन के प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। थर्ड लेसन भी आपको मैंने पढ़ाया था, तो उसमें मैंने बताया था आपको कि कैटलिस्ट मतलब होता है वो सब्सटेंस जो रिएक्शन को फास्ट कर दे, कर, कर देता है बिना उसमें पार्टिसिपेट किए। तो आज के टाइम पे केमिकल कैटलिस्ट की जगह पे माइक्रोबियल एंजाइम्स को यूज़ किया जाता है केमिकल इंडस्ट्रीज़ में, क्योंकि ये एंजाइम्स कोई भी टेम्परेचर हो, कोई भी पीएच हो, कोई भी प्रेशर हो, सब में ये एक्टिव रहती हैं। इसके कारण एनर्जी बचाई जा सकती है और इरोजन प्रूफ इंस्ट्रूमेंट्स को भी नहीं लाया जा सकता है यहाँ पे, मतलब उनका यूज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि ये सब लो टेम्परेचर पर भी एक्टिव रहती हैं। एंजाइम जो रहती है वो अपना डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस को कैरी आउट करती हैं, जिसके कारण अननेसेसरी बाय प्रोडक्ट्स नहीं बनते हैं। तो इसके कारण एक्सपेंस कम हो जाते हैं और प्योरीफाई नहीं करना पड़ता है। जैसे मैंने अभी विनेगर के लिए बताया था आपको, तो जब मैंने विनेगर बनाया तो उसमें बाय प्रोडक्ट बन गया एसिटिक एसिड, बहुत ज़्यादा एसिटिक एसिड बन गया था। तो उसके रेयरफैक्शन के लिए मुझे पोटेशियम फेरोसाइनाइड का यूज़ करना पड़ा, तो मतलब उसमें ज़्यादा पैसा लगा। तो उसका एक्सपेंस बचाने के लिए हम लोग माइक्रोबियल एंजाइम्स का यूज़ कर सकते हैं, तो इनके कारण प्योरीफाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है।
अब माइक्रोबियल एंजाइम रिएक्शन में क्या होता है, वेस्ट मटेरियल जो होते हैं वो डिकम्पोज हो जाते हैं और एंजाइम्स को दोबारा हम लोग रीयूज़ कर सकते हैं। इसी के कारण ऐसे एंजाइम्स जो होते हैं वो इको फ्रेंडली होते हैं, क्योंकि इनको हम लोग बार बार यूज़ कर सकते हैं। और ये इन केस ऑफ मतलब कि एंजाइमेटिक रिएक्शन जब भी होता है तो ये वेस्ट मटेरियल को डीकम्पोजिशन कर देते हैं और इसीलिए दोबारा यूज़ कर सकते हैं हम लोग। जैसे कुछ माइक्रोबियल एंजाइम के एग्जाम्पल है oxido reductase, transferases, hydrolases, lyases, isomerases, ligase और एक्सेट्रा। अब process of dirt muck removal. Dirt मतलब होता है धूल, मक मतलब होता है धूल और डर्ट मतलब होती है गंदगी। तो इनका लो टेम्परेचर पे हम लोग कर सकते हैं एंजाइम्स को ऐड करके डिटर्जेंट के साथ। अब जो ग्लूकोज फ्रक्टोज सिरप होता है उसे हम लोग कॉर्न फ्लेवर से बनाते हैं एंजाइम्स की मदद से, और वो एंजाइम्स लैक्टोबैसिलाई और स्ट्रेप्टोमाइसिस से निकाली जाती है। माइक्रोबियल एंजाइम्स इंडस्ट्रीज़ में भी यूज़ होती हैं, जिससे हम लोग cheese, plant extract, textile, leather, paper ये सब बना सकते हैं। अब बात करते हैं organic acid used in various commercial products and microbes useful for the same. मतलब अब थोड़े प्रोडक्शन की बात करते हैं, वो ऑर्गेनिक एसिड जो यूज़ होते हैं और उनकी जगह पे हम लोग microbes का भी यूज़ कर सकते हैं। तो sugar and beet molasses comma ammonia salt. Molasses मतलब घोल, मिक्सचर। तो शुगर एंड बीट मोलेसेस ये सब सोर्स हैं। इन सभी सोर्स में यूज़ होगा माइक्रोब ब्रेवी बैक्टीरियम और कॉर्नियो बैक्टीरियम, और इसमें अमाइनो एसिड प्रेजेंट होगा एल ग्लूटामिक एसिड, और इनका यूज़ होता है अजीनोमोटो बनाने में जो कि डेंजर होता है। और फिर दूसरा सोर्स है शुगर मोलेसेस और सॉल्ट। इसमें जो माइक्रोब यूज़ होता है वो होता है एस्परजिलस नाइगर। अमाइनो एसिड होता है सिट्रिक एसिड, और जो यूज़ होता है वो ड्रिंक, टॉफ़ी, चॉकलेट प्रोडक्शन ये सब बनाने में यूज़ होता है। अब ग्लूकोज कॉर्न स्ट्रिप लीकर, इसमें माइक्रोब यूज़ होता है Aspergillus niger, gluconic acid amino acid होता है, और फिर इससे supplements of calcium and iron बनते हैं। सप्लीमेंट्स का मतलब दोस्तों एक्स्ट्रा लेना। जैसा अभी आपको खाने के साथ कार्बोहाइड्रेट, ग्लूकोज सब मिल रहा है, बट आप लोग ऊपर से शॉप से कोई ग्लूकॉन डी लेकर आ रहे हो और पी रहे हो, तो मतलब आप लोग सप्लीमेंट ले रहे हो ग्लूकोज का एक्स्ट्रा। जैसा मेन शीट और सप्लीमेंट हो सकता है उससे रिलेट कर सकते हो आप लोग। मेन शीट आपको रहती है बट उसमें आपका कंप्लीट नहीं होता है तो आप सप्लीमेंट लेते हो एक्स्ट्रा, तो वही होता है सप्लीमेंट। अब molasses corn steep liquor, liquor मतलब आप लोग जानते होंगे वाइन, इसमें माइक्रोब का यूज़ होता है लैक्टोबैसिलस डलबर्काई, जिससे प्रोड्यूस होता है लैक्टिक एसिड, अमाइनो एसिड होता है ये प्रोटीन, और ये सोर्स होता है नाइट्रोजन और प्रोडक्शन ऑफ विटामिन के यूज़ होते हैं। अब molasses corn steep liquor, Aspergillus niger और इटाकॉनियस एसिड, जिससे फॉर्म होता है इटाकोनाइक एसिड, कॉनिक एसिड, और ये पेपर, टेक्सटाइल, प्लास्टिक इंडस्ट्री और गम प्रोडक्शन में यूज़ होता है। अब गम प्रोडक्शन की बात आई तो हम लोग जान लेते हैं कि भाई जैंथम गम कैसे प्रोड्यूस होता है। तो जैंथम गम क्या होता है कि वो थिकनेस प्रोवाइड करता है हम लोग की आइसक्रीम को, और पुडिंग्स को, चॉकलेट्स को, मिल्क शेक्स को और चॉकलेट ड्रिंक्स को, इंस्टेंट सूप्स को। तो इन सभी को वो थिकनेस प्रोवाइड करता है, मतलब थोड़ा सा उन लोगों को थिक बनाता है, डेंस बनाता है। और ये गम कैसे बनता है, इसमें हम लोग फर्मेंटेशन कराते हैं जैंथोमोनास स्पीसीज़ का स्टार्च एंड मोलासेस के साथ, शुगर मोलासेस और जैंथोमोनास स्पीसीज़ को एक साथ रखते हैं हम लोग। तो फर्मेंटेशन के बाद हम लोगों को मिल जाता है जैंथम गम। और जैंथम गम यूज़ होता है प्रोडक्शन ऑफ पिगमेंट्स में, फर्टिलाइजर्स में, वेडिसाइड्स में, टेक्सटाइल पिगमेंट्स में, हाई क्वालिटी पेपर एक्सेट्रा। तो इन सभी में यूज़ होता है जैंथम गम। अब कुछ सब्सटेंस की जानकारी ले लेते हैं कि किस तरीके से वो माइक्रोबियल प्रोसेसिंग से ऑब्टेन होते हैं और फिर उनका रोल क्या होता है। तो सिट्रिक एसिड, मैलिक एसिड और लैक्टिक एसिड, ये सब एसिडिटी इम्पार्ट करते हैं, मतलब उसको एसिडिक बनाते हैं। ग्लूटामिक एसिड, लाइसिन और ट्राइप्टोफैन, ये प्रोटीन बाइंडिंग करते हैं, मतलब कि प्रोटीन को एक दूसरे से बाइंड करते हैं। अब नाइसिन और नाइटामाइसिन, नाइटामाइसिन और नाइसिन क्या करते हैं, माइक्रोबियल रेस्ट्रिक्टर होते हैं, मतलब माइक्रोबियल को रेस्ट्रिक्ट करते हैं। अब एस्कॉर्बिक एसिड, जिसको विटामिन सी और बी ट्वेल्व बी टू, ये विटामिन्स होते हैं और प्लस एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, मतलब चीज़ों को सिकुड़ने से बचाते हैं। और नाइसिन और नेटामाइसिन क्या था, ये रेस्ट्रिक्टर था, मतलब कि एंटीबायोटिक था। और ये कैसा है, ये हम लोगों का सिकुड़ने से बचाने वाला। अब बीटा कैरोटीन, लाइकोपीन्स और जैंथिन्स, ल्यूटीन, ये सब एडिबल कलर्स होते हैं, तो ये पिगमेंट्स होते हैं, एडिबल कलर्स की तरह इनका यूज़ किया जाता है। अब पॉलीसेकेराइड और ग्लाइकोलिपिड्स, ये यूज़ होते हैं एज आ इमल्सिफर्स, मतलब कि चिकना चीज़, चीज़ों को चिकना करने के लिए यूज़ होते हैं। और फिर vanillin, fruit flavour, peppermint flavour, essence of various fruits and flowers, ये इत्र बनाने के लिए यूज़ होते हैं, मतलब कि एसेंस बनाने के लिए, खुशबू बनाने के लिए। अब जाइलाइटल और एस्पर्टेम, ये आर्टिफिशियल स्वीटनर बनाने के लिए यूज़ होते हैं, जिसमें लो कैलोरीज होती हैं। तो ये कुछ रोल्स थे दोस्तों, हो सकता है एग्जाम में आ जाए आपको, तो आप लोग कुछ इंपॉर्टेंट ही याद रखें। जैसे इंपॉर्टेंट है आपका नाइसिन, फर्स्ट वाला, थर्ड वाला और लास्ट वाला और बीटा कैरोटीन वाला, ये तीन आपके इंपॉर्टेंट हैं। छः ले, चार ले लेते हैं, एक दो तीन चार और एस्कॉर्बिक एसिड, ये छः पाँच आप लोग याद रख लें बस, और बाकी आपका इंपॉर्टेंट नहीं है। अब एंटीबायोटिक्स, तो एंटीबायोटिक्स होती क्या है दोस्तों, आपको बुखार आया, आप डॉक्टर के पास गए, डॉक्टर ने आपको बुखार की दवा दी प्लस एंटीबायोटिक दी। अब आपसे कहा कि सेवन डेज़ के बाद आप लोग दोबारा आके चेक करवा लेना, तो दोबारा आप लोग जब ठीक हो जाता है सेवन डेज़ में बुखार, तो आप लोग दोबारा जाते ही नहीं हो, बोलते हो कोर्स तो कंप्लीट हो गया। बट ऐसा नहीं होता है दोस्तों, एंटीबायोटिक्स का एक कोर्स होता है जो कंप्लीट होना चाहिए, वरना जो You pathogens होंगे वो दोबारा अटैक्स कर सकते हैं। तो एंटीबायोटिक्स का यूज़ उन्हीं को रोकने के लिए यूज़ होता है। तो जो ह्यूमन में डिजीज़ होती है वो एंटीबायोटिक्स का यूज़ करके कंट्रोल हम लोग कर सकते हैं। और एंटीबायोटिक्स बनते हैं वेरियस बैक्टीरिया और फंजाई से। एंटीबायोटिक जैसे पेनिसिलिन, सिफेलोस्प्रिन, मोनोबैक्टम और bacitracin, erythromycin, gentamicin, neomycin, streptomycin, tetracyclines, vancomycin etcetera, ये सब यूज़ करते हैं हम लोग। स्ट्रेन्स ऑफ ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव। ग्राम पॉजिटिव सबसे पहले स्ट्रेन मतलब क्या होता है, कलर। अब ग्राम पॉजिटिव मतलब अगर कलर ले लिया तो उसको हम लोग बोलते हैं ग्राम पॉजिटिव। ग्राम नेगेटिव मतलब वो अगर उसके कलर में नहीं कलर हुआ तो उसे हम लोग बोलेंगे ग्राम नेगेटिव। और ये सब बैक्टीरिया को हम लोग यूज़ करते हैं। इसी में से एक है राइफामाइसिन। राइफामाइसिन का ट्रीटमेंट हम लोग ट्यूबरक्यूलोसिस का ट्रीटमेंट करने के लिए हम लोग राइफामाइसिन का यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से इन सभी का हम लोग यूज़ करते हैं। कुछ एंटीबायोटिक्स के आप नाम याद रख लें, चार नाम याद रख लें क्योंकि हो सकता है आपको एग्जाम में लिखने के लिए आ जाए। तो टेट्रासाइक्लिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, पेनिसिलिन, नियोमाइसिन, चार नाम इजी है, ये याद कर लें आप लोग। अब बात करते हैं microbes एंड फ्यूल्स, मतलब microbes की मदद से किस तरीके से हम लोग फ्यूल्स का ऑब्टेन कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो गैसियस फ्यूल बनता है मीथेन से, हम लोग उसको बनाते हैं। मीथेन किस तरीके से बनता है, माइक्रोबियल एनारोबिक डिकम्पोजिशन से हम लोग मीथेन ऑब्टेन कर सकते हैं। तो ये डिकम्पोजिशन हम लोग करते कैसे हैं, सबसे पहले अर्बन एग्रीकल्चर और इंडस्ट्रियल वेस्ट को हम लोग लेकर आते हैं और फिर उन सभी वेस्ट में हम लोग कुछ microbes को छोड़ देते हैं। तो छोड़ने के बाद वहाँ पे हम लोग ऑक्सीजन की सप्लाई एकदम कम कर देते हैं, जिसके कारण वो एनारोबिक डिकम्पोजिशन करते हैं, फर्मेंटेशन कर द-, कर देते हैं एक तरीके से। तो वहाँ से हम लोग बायोगैस ऑब्टेन कर सकते हैं, गैसियस फ्यूल। अब इथेनॉल जो होता है एक अल्कोहल होता है और ये स्मोकलेस फ्यूल होता है, मतलब ये स्मोक नहीं छोड़ता है। इसमें हम लोग सैक्रोमाइसिस सर्विसे और फर्मेंटेशन कराते हैं मोलासेस के साथ, जिसके बाद हम लोग ऑब्टेन कर सकते हैं इथेनॉल। हाइड्रोजन गैस रहता है, उसे हम लोग fuel of the future consider करते हैं, क्योंकि फ्यूचर में हम लोग शायद हाइड्रोजन गैस का यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि हाइड्रोजन गैस जो होता है वो बहुत ही अबंडेंटली अवेलेबल है और ना ही ज़्यादा ये पॉल्यूशन करता है। तो हाइड्रोजन गैस रहता है, ये बायो फोटोलिसिस ऑफ वाटर के प्रोसेस के दौरान ये रिलीज़ होता है। और similar to fuels various industrial chemicals are also produced through microbial process. इसी तरीके से और भी फ्यूल्स प्रोड्यूस होते हैं, जैसे alcohols, acetone, organic acid, fatty acid, polysaccharides, और ये सब यूज़फुल होते हैं रॉ मटेरियल्स के लिए जो केमिकल इंडस्ट्रीज़ में आए, आते हैं। और इसी में से कुछ रॉ मटेरियल्स है प्लास्टिक और फूड प्रोडक्ट्स के लिए कुछ रॉ मटेरियल्स यूज़फुल होते हैं। तो अब बायोफ्यूल किस तरीके से ऑब्टेन होते हैं, तो सबसे पहले ये हम लोगों के कुछ प्लांट्स रहते हैं। बायोमास मतलब होता है आपका ऑल लिविंग ऑर्गेनिजम्स, और तो यहाँ पे आप लोग देखें तो सबसे पहले हार्वेस्टिंग हुई, फिर थ्रेशिंग हुई, फिर उसमें से सेलुलोज बना, शुगर, शुगर से उसमें लिक्विड फ्यूल प्रोड्यूस हुआ, फर्मेंटेशन से, फर्मेंटेशन से बायोफ्यूल प्रोड्यूस्ड हुआ, बायोफ्यूल का हम लोगों ने यूज़ किया तो कार से, से सी ओ टू निकला, फिर यही साइकिल चली, सी ओ टू दोबारा गया और C O two plus solar energy add हुई ट्रीज में, ट्रीज से फिर हार्वेस्टिंग हुई, फिर थ्रेशिंग हुई, फिर सेलुलोज बना। तो इस तरीके से ये कंटिन्यू रहता है। तो बायोफ्यूल जो रहता है वो रिन्यूएबल सोर्स है और गुड, गुड एनर्जी का सोर्स है। इस फ्यूल को हम लोग सॉलिड फॉर्म में, लिक्विड फॉर्म में और गैसियस फॉर्म में भी ऑब्टेन कर सकते हैं। सॉलिड फॉर्म में बोले तो कोल डंक और क्रॉप रेजिड्यू, क्रॉप रेजिड्यू मतलब बचा हुआ क्रॉप, और लिक्विड फ्यूल मतलब कि वेजिटेबल ऑयल्स, अल्कोहल, और गैसियस फ्यूल मतलब गोबर गैस, बायोगैस और कोल गैस। तो इन सभी फॉर्म में हम लोग इसको ऑब्टेन कर सकते हैं। ये फ्यूल्स इजीली अवेलेबल हैं और प्लेंटी ऑफ क्वांटिटी मतलब कि बहुत ही ज़्यादा अवेलेबल हैं, और शायद हम फ्यूचर में जब हमारे ऑर्गेनिक फ्यूल ख़त्म हो जाएँगे तो शायद हम लोग इन्हीं पे डिपेंड करेंगे, क्योंकि तब हम लोग फॉसिल फ्यूल्स का यूज़ तो कर नहीं पाएँगे। अब माइक्रोबियल पॉल्यूशन कंट्रोल, अभी जो दूसरा उनका ब्रांच था मेन ऑब्जेक्टिव्स, तो अभी हम लोग दूसरा पढ़ने वाले हैं माइक्रोबियल प्रोड्यूसर पॉल्यूशन कंट्रोल। तो इसमें क्या होता है कि सॉलिड वेस्ट, सीवेज और अलग पॉल्यूटेंट्स जो रहते हैं वो आजकल बढ़ते जा रहे हैं पॉपुलेशन के बढ़ने के कारण। पॉपुलेशन बढ़ रही है तो पॉल्यूशन भी बढ़ते जा रही है, क्योंकि जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन रहेगी उतनी ज़्यादा वेस्ट निकलेंगे। तो इसके साथ साथ जो डिजीज़ बढ़ते जा रही हैं और एनवायरनमेंट भी डिग्रेड होता जा रहा है। पॉपुलेशन बढ़ रही है और एनवायरनमेंट भी ग्रेड हो, मतलब एनवायरनमेंट भी बढ़े पॉपुलेशन भी बढ़े, तब कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एक तरफ पॉपुलेशन बढ़ते जा रहा है, एक तरफ एनवायरनमेंट डिग्रेड होते जा रहा है, तो ये तो इनडायरेक्ट वेरिएशन हो गया, ये सही नहीं है। तो ये वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम हो गई है। तो जो सिटीज़ डेंसली पॉपुलेटेड हैं इंडिया की तरह, वहाँ पे ये सब प्रॉब्लम से बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है और फ्यूचर जनरेशन की लाइफ इससे डिफ़िकल्ट हो सकती है अगर ये प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं किया गया राइट टाइम पे। तो देखते हैं हम लोग रोल एनवायरनमेंट का रोल देखते हैं microbes का, किस तरीके से वो यूज़ होते हैं। तो landfilling sides में यूज़ होते हैं microbes. तो लैंड फिलिंग साइड में वो किस तरीके से यूज़ होते हैं, तो हम लोग एक जगह खोजते हैं जहाँ पे गांव से दूर जगह हम लोग ये खोजते हैं और फिर वहाँ पे हम लोग एक बड़ा सा गड्ढा खोदते हैं। गड्ढा खोदने के बाद वहाँ पे हम लोग प्लास्टिक से थोड़ा सा कवरिंग कर देते हैं। प्लास्टिक से कवरिंग इसलिए कर देते हैं ताकि जो कचरा हम लोग गार्बेज इसमें डालें, वो गार्बेज डालने के बाद जो मिट्टी है उससे ना मिले, क्योंकि वो पॉइजनस हो सकती है, टॉक्सिक हो सकती है। तो इसके कारण हम लोग प्लास्टिक शीट लगा देते हैं वहाँ पे। उसके बाद हम लोग कॉम्प्रेस्ड वेस्ट डालते हैं, मतलब कि पूरे वेस्ट को एक साथ रखा जाता है और उसको कॉम्प्रेस किया जाता है। उसके बाद हम लोग उसको उसमें डाल देते हैं और फिर उसको सॉइल कवर, सॉइल कवर जो बनता है वो सॉइल स्लरी से बनता है, मतलब सॉइल स्लरी हम लोग बोल सकते हैं मिट्टी का लेप। तो मिट्टी के लेप से उसको आसानी से इजीली यहाँ से पूरा ढक दिया जाता है सॉइल स्लरी से।
और ढकने के बाद जो microbes रहते हैं वो धीरे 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 अपना काम शुरू करते हैं और काम शुरू करने के बाद वो धीरे धीरे कंप्लीट कर देते हैं और फिर जो डस्ट रहता है वो पूरा डिकम्पोज हो जाता है और हम लोगों को मिल जाता है बेस्ट क्वालिटी कंपोस्ट। कंपोस्ट मतलब फर्टिलाइज़र। तो इससे हम लोगों को फर्टिलाइज़र मिल जाता है, जिससे हम लोगों को फर्टिलाइज़र नहीं खरीदना पड़ता है और ऊपर से पॉल्यूशन भी नहीं होता है। तो ये landfilling sides को हम फिर दोबारा यूज़ कर सकते हैं, एक बार जो कंपोस्ट बना है उसको रिमूव कर लें तो। तो इस तरीके से मॉडर्न landfilling sides होती हैं। आपको एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है, ये फोटो दिया गया था, what does the figure shows, explain the process in short. तो प्रोसेस को आप लोगों को एक्सप्लेन करना था, तो ज़्यादा आपको नहीं लिखना है, बस इसी तरीके से लिखना है कि एक बड़ा सा गड्ढा बनाना है, उसमें प्लास्टिक शीट रखना है ताकि टॉक्सिक सब्सटेंस वहाँ पे लीच ना हो। कॉम्प्रेस वेस्ट को उसमें डंप किया जाता है, उसको फिर उसके सॉइल से कवर किया जाता है, मिट्टी के लेप से, सॉइल स्लरी से। और बायो रिएक्टर्स को उसके साथ मिक्स किया जाता है ताकि bio reactors chemical reaction, specific chemical reaction करवाएँ, जिससे कि केमिकल रिएक्शन हो और वो जल्दी से डिकम्पोज हो जाए और धीरे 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 पूरा डिकम्पोज हो जाता है, हम लोगों को गुड क्वालिटी ऑफ फर्टिलाइज़र मिल जाता है। अब बात करते हैं सीवेज मैनेजमेंट। तो सीवेज मतलब होता क्या है, गटर मत बोलना। सीवेज मतलब होता है पॉल्यूटेड वाटर। वो वाटर जो पॉल्यूट हो चुका है, जो एकदम गंदा हो चुका है, उसको कैसे मैनेज करें, तो वही हम लोग पढ़ने जा रहे हैं। तो विलेजेस में जो डोमेस्टिक सीवेज रहता है वो या तो नज़दीकी जो सॉइल्स रहता है या तो बायोगैस प्लांट रहता है वहाँ पे डिस्पोज कर दिया जाता है। बट जो सिटीज़ रहती हैं वहाँ पे तो ये सब मिलने वाला है नहीं, तो इसके कारण सीवेज मैनेजमेंट हम लोगों को करना पड़ता है। और इसको डिकम्पोज करने के लिए हम लोग माइक्रोबियल microbes का यूज़ करते हैं। तो वो microbes जो कि डिकम्पोज करे कोई भी कंपाउंड और पैथोजेंस को भी डिस्ट्रॉय करे, मतलब उसमें कोई भी कंपाउंड हो, कितना भी सॉलिडिक लिक्विड या एसिडिक हो, वो भी डिकम्पोज करें। और साथ ही साथ उसमें जो पैथोजेंस है कॉलेरा, टाइफाइड एक्सेट्रा के, मतलब कॉलेरा, टाइफाइड और अलग-अलग बीमारियाँ हो गई, उनके जो पैथोजेंस है, हार्मफुल microbes है, उनको भी वो किल करें। तो ऐसे microbes का हम लोग यूज़ करते हैं। वो उसमें मीथेन रिलीज़ कर सक कर देते हैं और फिर सी ओ टू रिलीज़ कर देते हैं कार्बन कंपाउंड का डिकम्पोजिशन करने के बाद, जो कि सीवेज में प्रेजेंट होता है। और जो फिनॉल ऑक्सीडाइजिंग बैक्टीरिया होता है ये डिकम्पोज कर देता है जेनोबायोटिक केमिकल जो प्रेजेंट रहता है सीवेज में। उसके बाद जो स्लज रहता है जो आखिरी में बच जाता है उसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं फर्टिलाइज़र के तौर पे। स्लज मतलब वो फर्टिलाइज़र जमा हुआ जो चीज़ बच जाता है उसके बाद सीवेज में, उसको हम लोग दोबारा फर्टिलाइज़र के तौर पे यूज़ कर सकते हैं। और फिर वाटर जो रिलीज़ होता है माइक्रोबियल ट्रीटमेंट के बाद वो एनवायरमेंटली सेफ होता है। और microbes का इसमें यूज़ होता है बायो रेमेडिएशन के लिए। बायो रेमेडिएशन के लिए मतलब कि लिविंग ऑर्गेनिज्म का यूज़ करके एनवायरनमेंट को क्लीन रखना, इसे हम लोग बोलते हैं bio remediation. Environmental polluted water polluted के लिए जो सीवेज की वजह से एनवायरनमेंट पॉल्यूट हो रहा है उसके लिए हम लोग बायो रेमेडिएशन का यूज़ करते हैं microbes के तौर पे। तो इसमें होता क्या है, सबसे पहले हम लोगों ने सीवेज रखा, सीवेज में हम लोगों ने आ, कुछ microbes डाले और microbes ने पैथोजेंस किल कर दिए कोलरा टाइफाइड के और कंपाउंड को डिकम्पोज किया। डिकम्पोज करने के बाद उन्होंने मीथेन और सी ओ टू बनाया। फिनॉल ऑक्सीडाइजिंग बैक्टीरिया जो प्रेजेंट था उसने जेनोबायोटिक्स केमिकल को डिकम्पोज किया और लास्ट में हम लोगों को मिल गया स्लज, मतलब कंपोस्ट। अब बात करते हैं क्लीन टेक्नोलॉजी की। तो क्लीन टेक्नोलॉजी मतलब इसमें हम लोग किस तरीके से चीज़ों को क्लीन कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो human being has made a very fast progress in technology. Technology में ह्यूमन बीइंग ने बहुत ही बढ़िया सा प्रोग्रेस किया है, बहुत ही तेज़ी से उन्नति की है, लेकिन जो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन है वो उसी उसी स्पीड से बढ़ता चला जा रहा है जितना पहले से था, बल्कि उससे ज़्यादा ही स्पीड से। तो microbes के पास नेचुरल एबिलिटी होती है मैन मेड केमिकल्स को डीकम्पोज करने की। हाइड्रोकार्बन और बाकी जो केमिकल्स हैं उनको ट्रांसफॉर्म किया जा सकता है इनकी एबिलिटीज़ की मदद से। कुछ microbes जो होते हैं वो सल्फ़र हटा देते हैं फ्यूल से, मेटल्स जो होते हैं कॉपर, यूरेनियम, जिंक एक्सेट्रा, ये सब एनवायरनमेंट में आ सकते हैं उन सब लो क्वालिटी मेटलॉइड से। तो ये सब कन्वर्ट कर सकते हैं ये कंपाउंड्स में लीचिंग के पहले। और इनको हम लोग अगर कन्वर्ट करना चाहें तो थियोबैसिलस और सल्फोबैसिलस के यूज़ से इनको हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं। अब उसके बाद अब कभी-कभी आप लोगों ने खबर सुनी होगी कि कोई बड़ा जहाज़ था, तेल लेके जा रहा था, उसमें बहुत ही ज़्यादा टन तेल था और फिर उसके बाद बीच में उसके जहाज़ का एक्सीडेंट हो गया, जिसके कारण वो जहाज़ वहीं पे डूब गया, या फिर छोटा सा वहाँ पे होल हो गया जिसके कारण पूरी जहाज़ डूब गई। तो भाई जहाज़ डूबने के कारण पूरा ऑयल एक्यूमुलेट हो चुका है, जमा हो चुका है और जो फिशेज़ हैं वो मरती जा रही हैं लगातार। इसके कारण जो पानी में समस्या है वो बढ़ती जा रही है। तो भाई ये तो हमेशा हो ही जाता है कुछ ना कुछ कारण की वजह से। अब ये जो ऑयल रिलीज़ हुआ वो तो फिशेज़ को बहुत ही ज़्यादा हार्म करेगा, बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट करेगा उनके लिए, और टॉक्सिक होगा, मतलब पॉइजनस होगा। तो भाई उन ऑयल के लेयर को, सिर्फ ऑयल नहीं है, थोड़ा बहुत उनका पूरा का पूरा लेयर है और वो बहुत ही लंबे तक फैल जाते हैं, पाँच पाँच छः छः किलोमीटर तक फैल जाते हैं वो ऑयल्स। और वो ऑयल्स तो नीचे जाने वाले नहीं है, ऊपर ही वो तैरते रहते हैं। अब उसको रिमूव कैसे करें, ये बहुत ही बड़ा चैलेंज रहता था, क्योंकि उसको मैकेनिकल मेथड मतलब कि मशीन से तो रिमूव किया नहीं जा सकता, क्योंकि ऑयल और वाटर को सेपरेट करना बहुत ही मुश्किल होता है। बट अगर हम लोग कुछ बैक्टीरिया का यूज़ करें, जैसे स्यूडोमोनास एसपीपी और एल्कोवनक एल्केनोवोरक्स बोरकुमेनेसिस, इनके पास एबिलिटी होती है जो पिरिडीन्स और अदर केमिकल को उसमें डिस्ट्रॉय कर दें। तो स्यूडोमोनास और एल्कनोवोरक्स इनका हम लोग यूज़ करें तो ये क्या करेंगे, ये बैक्टीरिया जो रहेंगे ऑयल स्पिल्स में जाएँगे और फिर उसके बाद हाइड्रोकार्बन्स को ये डिकम्पोज करेंगे। उसको डिकम्पोज करते समय ये रिएक्ट कराएँगे कार्बन का ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराएँगे और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन के बाद ये सी ओ टू और वाटर बना देंगे।
तो इस तरीके से जो हाइड्रोजन होगा वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये हाइड्रोकार्बन्स को डिकम्पोज करते हैं, जिसके लिए इसे हम लोग बोलते हैं हाइड्रोकार्बनोक्लास्टिक bacteria, that is H C B. और ये डिकम्पोज कर देते हैं हाइड्रोकार्बन को, और हाइड्रोकार्बन को डिकम्पोज करने के बाद हाइड्रोजन अलग कर देते हैं और कार्बन अलग कर देते हैं। फिर कार्बन और जो ऑक्सीजन, ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है उन दोनों के बीच रिएक्शन करा देते हैं, जिससे कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर फॉर्म हो जाता है। अब प्लास्टिक बॉटल जो रहती है केमिकल सब्सटेंसेस से बनती है, जिसे हम लोग बोलते हैं पॉलीइथिलीन टेरेप्थलेट पॉलिस्टर, जिसे हम लोग पेट बोलते हैं शॉर्टकट में। तो प्लास्टिक बॉटल इसी से बनती है। आज के ज़माने में जो अर्बन गार्बेज है उसमें प्लास्टिक बहुत ही ज़्यादा है, इसीलिए इसमें ऑब्जर्व किया गया है कि, अ, स्पीशीज़ जो कि प्रजातियां हैं विब्रियो, आइडियोनेला, सैकेनिसिस, ये सब डिकम्पोज कर सकती हैं पेट को, मतलब कि जो भी प्लास्टिक्स है उन्हें ये डिकम्पोज कर सकती हैं, तो इसीलिए इनका यूज़ किया जाता है पेट के डिकम्पोजिशन के लिए। और इसी तरीके से कुछ स्पीसीज़ है फंजाई की, जैसे एक्टिनोमाइसेस और स्ट्रेप्टोमाइसेस, नोकार्डिया, एक्टिनोप्लेन्स, ये सब के पास एबिलिटी रहती है रबर को डिकम्पोज करने की गार्बेज में से, तो इसके कारण जो पॉल्यूशन है वो कंट्रोल हो सकता है। तो दोस्तों याद रखें, जो भी आपको फ़ोटोज़ दी गई हैं उनके नाम आपको पहचानने आने चाहिए, क्योंकि हो सकता है एग्जाम में आपको क्वेश्चन आगे आ जाए which bacteria is shown in the figure, write the function of this bacteria. तीन मार्क का question, second question two mark का और फर्स्ट वाला वन मार्क का। तो भाई जब पहचानोगे तभी तो इसके बारे में लिख पाओगे। तो तीन मार्क्स अगर आपको हासिल करना है तो सब फिगर में आपको याद रहना चाहिए। अब acid rain की बात कर लेते हैं। तो acid rain को हम लोग किस तरीके से उसको हम लोग फर्टिलाइज़ कर सकते हैं, प्योरीफाई कर सकते हैं। तो acid rain जब भी होती है उसमें सल्फ्यूरिक एसिड प्रेजेंट होता है और मटेरियल्स कुछ प्रेजेंट होते हैं, सोट पार्टिकल्स। अब जब acid rain होती है दोस्तों तो उसमें प्रेजेंट होता है सल्फ्यूरिक एसिड और उसमें कुछ मटेरियल्स प्रेजेंट होते हैं, तो इनके कारण मेटल्स जो होते हैं वो erosion of metals present in statues, bridges and buildings occurs due to it. मतलब जो मेटल्स होते हैं वो धीरे धीरे उसमें से ख़त्म होने लगते हैं, इरोज होने लगते हैं। बिल्डिंग्स, ब्रिजेस, स्टैचूज इसमें जो प्रेजेंट होते हैं। तो सल्फ्यूरिक एसिड जो रहता है वो सोर्स ऑफ एनर्जी रहता है कुछ स्पीसीज़ के लिए, जैसे एसिडोफाइलम एसपीपी और एसिडोबैसिलस फेरोक्सिडेंस, इनके लिए वो सोर्स ऑफ एनर्जी होता है। तो ये बैक्टीरिया को हम लोग वहाँ पे छोड़ देते हैं जहाँ पे acid rain हो रही है, और फिर वो लोग वहाँ से सल्फ्यूरिक एसिड जो रहता है उसको सक कर लेते हैं, निकाल लेते हैं। तो इसके कारण मात्र वाटर बच-, बचता है और मेटल्स का, अ, ज़्यादा नुकसान नहीं होता है। तो acid rain से हम लोग इस तरीके से इनका यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद water soluble salts of uranium are present in the waste produced during electroplating and in effluent released in environment from the atomic energy plant.
तो वाटर सॉल्यूबल सॉल्ट जो होता है यूरेनियम का वो प्रेजेंट होता है वेस्ट में, जो हम लोग इलेक्ट्रोप्लेटिंग के दौरान वेस्ट निकलता है, तो वो एक effluent release environment from the atomic energy plant. Atomic energy plant से भी वो रिलीज़ होता है। तो जो जियोबैक्टर होता है वो ये जो सॉल्ट्स रहते हैं यूरेनियम के, ये इनसॉल्यूबल सॉल्ट्स में कन्वर्ट कर देता है, जिसके कारण ये सॉल्ट से रिएक्ट ही ना हो और ग्राउंड वाटर में वो मिक्स ही ना हो। तो सॉल्ट जब ग्राउंड वाटर में मिक्स ही नहीं होंगे तो वो कंट्रोल्ड रहेंगे। अब दोस्तों बात करते हैं microbes एंड फार्मिंग। सोचोगे आप लोग कि भाई microbes एंड फार्मिंग में तो मात्र ये दो लाइन दी है, दोनों तो क्वेश्चन है। जी नहीं दोस्तों, microbes एंड फार्मिंग आपका टाइटल है, ये सब टाइटल है। तो microbes एंड फार्मिंग में ये टाइटल आता है। तो फार्मिंग में हम लोग किस तरीके से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का यूज़ कर सकते हैं वही मैं पढ़ाने जा रहा हूँ। तो उसमें सबसे पहले आता है microbial inoculant. तो जो कुछ microbes रहते हैं, uh, containing inoculants are produced by process of fermentation. Fermentation की मदद से उसमें कुछ इनोक्यूलेंट्स फॉर्म होते हैं। उन इनोक्यूलेंट्स को हम लोग सीड्स पे स्प्रेड मतलब स्प्रे कर देते हैं, अ, जिसके कारण जो सीड्स ग्रो होते रहते हैं उनको, अ, दूसरे बैक्टीरिया से बचा लेते हैं। जैसे microbes in the inoculant help in plant growth by supplying nutrients. जो microbes रहते हैं वो प्लांट को न्यूट्रिएंट सप्लाई करते हैं, जिसकी वजह से वो, अ, उनकी ग्रोथ में मदद करते हैं। वो वेजिटेरियन फूड की क्वालिटी भी इम्प्रूव करते हैं। और जो सॉल्यूशंस रहते हैं एजोटोबैक्टर और आर्टिफिशियल नाइट्रोजनीस, वो हम लोग यूज़ करते हैं ऑर्गेनिक फार्मिंग में। Soil pollution occurring due to chemical fertilizer is prevented due to use of these solution. जो भी हम लोगों का सॉइल पॉल्यूशन हो रहा है केमिकल फर्टिलाइजर्स की वजह से, वो हम लोग इन सॉल्यूशंस की मदद से बचा सकते हैं। Fluoroacetamide like chemicals are mixed with soil due to use of chemical pesticide in agriculture. Fluoroacetamide जैसे केमिकल्स को हम लोग मिक्स करते हैं सॉइल के साथ साथ, जिसकी वजह से वो केमिकल पेस्टिसाइड्स का, आ, यूज़ हम लोग कर सकते हैं एग्रीकल्चर में। और बट ये सब हार्मफुल होते हैं अदर प्लांट्स के लिए और एनिमल्स के लिए, क्योंकि ये स्किन डिजीजेस कर सकते हैं ह्यूमंस को, क्योंकि जो भी उन पत्तियों को फिर छुएगा जहाँ पे ये स्प्रे किए हुए हैं वहाँ पे स्किन डिजीजेस हो सकती है ह्यूमन और बाकी एनिमल्स को। तो ये पेस्टिसाइड जो भी होते हैं ये सॉइल में हम लोग डिस्ट्रॉय कर देते हैं microbes का यूज़ करके। तो ये जो भी केमिकल्स म-, हुए, जो भी केमिकल्स सॉइल में आए थे, उनको हम लोग डिस्ट्रॉय कर सकते हैं microbes का यूज़ करके, जिससे दूसरे ऑर्गेनिजम्स को हम लोग बचा सकते हैं। तो इसमें हुआ क्या था, कुछ केमिकल फर्टिलाइज़र्स का जब हम लोग यूज़ करते हैं तो उसमें कुछ केमिकल्स हार्मफुल होते हैं, वो सॉइल में मिक्स हो जाते हैं, तो उन्हीं केमिकल्स को निकालने के लिए microbes का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे कुछ बोला गया है, plastic being used for storing the garbage is biodegradable polylactic acid, such material should be used as per need only and environment should be saved. मतलब यहाँ पे बोला है avoid the use of plastic, plastic का यूज़ आप कम से कम करो।
अब बायो इंसेक्टिसाइड्स, तो माइक्रोबियल फार्मिंग में बायो इंसेक्टिसाइड्स का यूज़ हम लोग कैसे कर सकते हैं वही यहाँ पे बताया गया है। तो bacterial and fungal toxins which can destroy pests and pathogens can be directly integrated into plants with the help of biotechnology. वो बैक्टीरियल और फंगल टॉक्सिन्स जो कि पैथोजेंस को डिस्ट्रॉय कर सकती हैं, उन्हें हम लोग बायोटेक्नोलॉजी की मदद से प्लांट में डायरेक्ट इंजेक्ट कर सकते हैं। उनमें डायरेक्ट इंटीग्रेट मतलब उनमें डायरेक्ट हम लोग ला सकते हैं। Similar to bacteria, some species of fungi and viruses are useful as pesticides. Spinosad, a byproduct of fermentation, is a biopesticide. मतलब इसमें हम लोग प्लांट में जब वो डाल देते हैं तो उसके बाद जैसे ये कैटरपिलर फीड कर रहा है लीफ पे, तो ये कैटरपिलर को वो किल कर देगा, वो इसे फीड नहीं करने देगा लीफ पे, तो इससे प्लांट्स बचे हुए रहेंगे, सुरक्षित रहेंगे। उसमें से जो एक स्पाइनोसैड है वो एक एग्जाम्पल है। किसका एग्जाम्पल? बायोपेस्टिसाइड का। इनका यूज़ करके हम लोग, अ, जो पैथोजेंस है, हार्मफुल बैक्टीरिया, हार्मफुल microbes हैं, उनको हम लोग किल कर सकते हैं और बचा सकते हैं अपने प्लांट्स को। तो ये 7th chapter था दोस्तों, Introduction to microbiology. अब मैं इसमें आपको क्या-क्या याद करना है, इंपॉर्टेंस दे देता हूँ। तो आप लोग याद रखें दोस्तों, dairy products में सभी चीज़ों का प्रोडक्शन कैसे होता है वो आपको ज़रूर याद रखना है दोस्तों। और ख़ास करके most important is bread and probiotics, because they have the 100% chances to come in prelim exam. Prelim exam में आने का पूरा का पूरा चांस है दोस्तों। और उसके बाद माइक्रोबियल एंजाइम्स पार्ट आपको पूरा याद रखना है। फिर उसके बाद आपको माइक्रोबियल पॉल्यूशन कंट्रोल याद रखना है, जिसमें आपको वो याद करना है landfilling sides और सीवेज मैनेजमेंट। और फिर उसके बाद आपको ये पैराग्राफ पूरा याद रखना है दोनों। Then after ये acid rain वाला पार्ट याद रखना है। फिर microbes एंड फार्मिंग में आपको कुछ नहीं याद रखना है। तो जिन लोगों को लगता है कि वो सिर्फ पास होने के लायक हैं या सिर्फ 30 मार्क्स में सेटिस्फाइड हैं, संतुष्ट हैं, तो वो मात्र इतना याद करें। बट जिसको आउट ऑफ चाहिए वो पूरा का पूरा चैप्टर याद रखे। मतलब उनसे बोला जाए कि भाई जाओ और 7वें लेसन में जितना पार्ट था, जितना कॉन्सेप्ट था, सबको एक्सप्लेन करके आओ। सो अगर ऐसा कोई समझा है तो वो आउट ऑफ ला सकता है। अगर वो कोई ऐसा समझा सकता है कि बिना टेक्स्ट बुक खोले जाओ और 7th lesson पूरा समझाओ, तो अगर ऐसा कोई कर सकता है so he have hundred percent, ninety nine percent chances to score out of. 1% इसलिए नहीं क्योंकि कुछ ना कुछ ऑब्जेक्टिव जरूर छूट जाता है। तो ये 7th lesson था Introduction to microbiology. इसे पूरी तरीके से आप लोग समझ लें और इसके क्वेश्चन आंसर्स पीछे वाले मत याद करें, बस आप लोग पीछे के जो ट्री डायग्राम्स हैं उन्हें याद कर लें, जैसे sewage after processing, xanthan gum, oil spills, और मतलब पीछे के जितने ऑब्जेक्टिव हैं उन्हें आप लोग याद रख लें। बट जो बाकी सब है, जैसे क्वेश्चन आंसर है वो सब मत याद रखें, गिव रीज़न याद कर लें, क्योंकि जो भी क्वेश्चन आंसर हैं वो सब नहीं आने वाले हैं एग्जाम में। एग्जाम में आपको बीच से कोई भी फिगर उठा के देगा, उस फिगर पे क्वेश्चन पूछेगा। तो मात्र उतनी ही चीज़ें याद रखें दोस्तों जो आने वाली है। स्मार्ट वर्क करें दोस्तों, smart work plus hard work will give you more than 90% in the board exam. So best of luck दोस्तों, पढ़ते रहें आप लोग। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे तो हम लोग पढ़ेंगे 8th chapter cell biology and cytology. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।